अथ श्रीदुर्गासप्तशती त्रयोदशोऽध्यायः। सुरथ और वैश्य को देवी का वरदान। ध्यानम। ओम बालाकमंडलाभासा चतुर्बाहु त्रिलोचनां पाशांगुकुशवराभीतीर्धारयन्ती शिवा भजे। जो उदयकाल के सूर्यमंडल की सी कांति धारण करने वाली हैं, जिनके चार भुजाएं और तीन नेत्र हैं तथा जो अपने हाथों में पाश, अंकुश, वर एवं अभय की मुद्रा धारण किए रहती हैं, उन शिवदेवी का मैं ध्यान करता हूँ। ओम ऋषिरुवाच एक एतते कथितं भूप देवी महात्म्यमुत्तमम् एवं प्रभावा सा देवी ययेदं धार्यते जगत। दो ऋषि कहते हैं, एक राजन, इस प्रकार मैंने तुमसे देवी के उत्तम महात्म्य का वर्णन किया, जो इस जगत को धारण करती हैं, उन देवी का ऐसा ही प्रभाव है। दो विद्या तथैव क्रियते भगवद्विष्णुमाया तया त्वमेष वैश्यश्च तथैवाये विवेकिनः। तीन मोह्यन्ते मोहिताश्चैव मोहमेष्यन्ति चाप्रे तामुपैहि महाराज शरण परमेश्वरीं। चार आराधिता सैव नृणा भोग स्वर्गापवर्गदा। पांच वे ही विद्या ज्ञान उत्पन्न करती हैं। भगवान विष्णु की माया स्वरूपा उन भगवती के द्वारा ही तुम ये वैश्य तथा अन्यान्य विवेकी जन मोहित होते हैं, मोहित हुए हैं तथा आगे भी मोहित होंगे। महाराज, तुम उन्हीं परमेश्वरी की शरण में जाओ। तीन चार आराधना करने पर वे ही मनुष्यों को भोग, स्वर्ग तथा मोक्ष प्रदान करती हैं। पांच मार्कंडेय उवाच छह इति तस्य वचः श्रुत्वा सुरथः स नराधिपः। सात प्रणिपत्य महाभागं तमृषिं शंसितव्रतं निर्विण्णोतिमत्वेन राज्यापहरणेन च। आठ मार्कंडेय जी कहते हैं, छह क्रोष्टुकिजी मेधामुनि के ये वचन सुनकर राजा सुरथ ने उत्तम व्रत का पालन करने वाले उन महाभाग महर्षि को प्रणाम किया। वे अत्यंत ममता और राज्यापहरण से बहुत खिन्न हो चुके थे। सात आठ जगाम सद्यस्तपसे स च वैश्यो महामुने संदर्शनार्थमबाया नदीपुलिन संस्थितः। नौ महामुने, इसलिए विरक्त होकर वे राजा तथा वैश्य तत्काल तपस्या को चले गए और वे जगदम्बा के दर्शन के लिए नदी के तट पर रहकर तपस्या करने लगे। नौ स च वैश्यस्तपस्तेपे देवी सूक्त पर जपन तो तस्मिन् पुलिने देव्याः कृत्वा मूर्तिं महीमहीं दस अर्हना चक्रतुस्तस्याः पुष्पधूपाग्नितर्पणये निराहारा यताहारा तन्मनस्को समाहिता। ग्यारह वे वैश्य उत्तम देवी सूक्त का जप करते हुए तपस्या में प्रवृत्त हुए। वे दोनों नदी के तट पर देवी की मिट्टी की मूर्ति बनाकर पुष्प, धूप और हवन आदि के द्वारा उनकी आराधना करने लगे। उन्होंने पहले तो आहार को धीरे धीरे कम किया, फिर बिल्कुल निराहार रहकर देवी में ही मन लगाए एकाग्रतापूर्वक उनका चिंतन आरंभ किया। दस ग्यारह ददततो बलिचैव।
निजगात्रासगुषितम् एवं समाराधयतोस्त्रिभिवर्षैर्यतात्मनोः बारह परितुष्टा जगद्धात्री प्रत्यक्ष प्राह चंडिका तेरह वे दोनों अपने शरीर के रक्त से प्रोक्षित बलि देते हुए लगातार तीन वर्ष तक संयम पूर्वक आराधना करते रहे। बारह इस पर प्रसन्न होकर जगत को धारण करने वाली चंडिका देवी ने प्रत्यक्ष दर्शन देकर कहा। तेरह देव्युवाच चौदह यत्प्रार्थयते त्वया भूप त्वया च कुलनंदन मत्तस्तत्प्राप्यता सर्वं परितुष्टा ददामि तत्। पंद्रह देवी बोली चौदह राजन तथा अपने कुल को आनंदित करने वाले वैश्य, तुम लोग जिस वस्तु की अभिलाषा रखते हो वह मुझसे मांगो, मैं संतुष्ट हूँ, अतः तुम्हें वह सब कुछ दूंगी। पंद्रह मार्कंडेय उवाच सोलह ततो वव्रे नृपो राज्यं विभ्रंश्यन्यजन्मनि अत्रैव च निज राज्यम हतशत्रु बलात्। सत्रह मार्कंडेय जी कहते हैं सोलह तब राजा ने दूसरे जन्म में नष्ट न होने वाला राज्य मांगा तथा इस जन्म में भी शत्रुओं की सेना को बलपूर्वक नष्ट करके पुनः अपना राज्य प्राप्त कर लेने का वरदान मांगा। सत्रह सोपी वैश्यस्ततो ज्ञान न वव्रे निर्विण्ण मानस ममेत्यहमिति प्राज्ञ संगविच्युतिकारकम। अठारह वैश्य का चित्त संसार की ओर से खिन्न एवं विरक्त हो चुका था और वे बड़े बुद्धिमान थे, अतः उस समय उन्होंने तो ममता और अहंतारूप आसक्ति का नाश करने वाला ज्ञान मांगा। अठारह देव्युवाच उन्नीस स्वल्पैर्होभिनृप्ते स्वं राज्यं प्राप्स्यते भवान् बीस हत्वा रिपुंस्खलितं तव तत्र भविष्यति। इक्कीस देवी बोली उन्नीस राजन, तुम थोड़े ही दिनों में शत्रुओं को मारकर अपना राज्य प्राप्त कर लोगे, अब वहां तुम्हारा राज्य स्थिर रहेगा। बीस इक्कीस मृतश्च भूयः संप्राप्य जन्म देयाद्विवस्वतः। बाईस सावर्णिक नाम मनुर्भवान भुवि भविष्यति। तेईस फिर मृत्यु के पश्चात तुम भगवान विवस्वान सूर्य के अंश से जन्म लेकर इस पृथ्वी पर सावर्णिक मनु के नाम से विख्यात होगे। बाईस तेईस वैश्यवर्य त्वया यश्चत वरोस्मतभिवाञ्छितः चौबीस तम प्रयच्छामि संसिद्ध्यै तव ज्ञान न भविष्यति। पच्चीस वैश्यवर्य, तुमने भी जिस वर को मुझसे प्राप्त करने की इच्छा की है उसे देती हूँ, तुम्हें मोक्ष के लिए ज्ञान प्राप्त होगा। चौबीस पच्चीस मार्कंडेय उवाच छब्बीस इति दत्त्वा तयोर्देवी यथाभिलषितं वरं सत्ताईस बभूवान्तर्हिता सद्यो भक्त्या ताभयाम्भिष्टुता एवं देव्या वर लब्ध्वा सुरथः क्षत्रियर्षभः अट्ठाईस सूर्याजन्म समासाद्य सावर्णिभविता मनुः उनतीस एवं देव्या वर लब्ध्वा सुरथः क्षत्रियर्षभः सूर्याजन्म समासाद्य सावर्णिभविता मनुः क्ली ओम मार्कंडेय जी कहते हैं छब्बीस इस।
प्रकार उन दोनों को मनोवांछित वरदान देकर तथा उनके द्वारा भक्तिपूर्वक अपनी स्तुति सुनकर देवी अंबिका तत्काल अंतर्धान हो गईं। इस तरह देवी से वरदान पाकर क्षत्रियों में श्रेष्ठ सुरथ सूर्य से जन्म ले सावर्णी मनु होंगे। सत्ताईस उनतीस इति श्रीमार्कंडेय पुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवी महात्म्ये सुरथवैश्ययोवप्रदान नाम त्रयोदशोऽध्यायः। तेरह उवाच छह अर्धश्लोकाः ग्यारह श्लोकाः बारह एवं उनतीस एवमादितः सात सौ समस्ता उवाच मंत्राः सत्तावन अर्धश्लोकाः बयालीस श्लोकाः पाँच सौ पैंतीस अवदानानि छियासठ। इस प्रकार श्री मार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मन्वंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में सुरथ और वैश्य को वरदान नामक तेरहवां अध्याय पूरा हुआ।